Friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपको एक ऐसे सिक्कों के बारे में बताऊंगी चीज़ जो सिक्के कहाँ जा रहे हैं उसके बारे में भी मैं बताऊंगी। तो प्लीज़ दोस्तों, अभी तक हमारे चैनल को जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बाजू वाला बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, ये वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी और सारी जानकारी, सही जानकारी मिल सके। फ्रेंड्स, आपके जो भी purane sikke हैं कुछ ऐसे साइट्स के ज़रिए आप बेच सकते हैं, जैसे कि flipkart, क्विकर, स्नैपडील और अमेजॉन पे भी आजकल कुछ ऐसे सिक्के बिक रहे हैं। तो ई कॉमर्स साइट क्विकर पर तो अठारह सौ बासठ के क्वीन विक्टोरिया के सिक्के भी बेचे जाते रहे हैं। इस ई कॉमर्स साइट पर एक विक्टोरिया कॉइन की कीमत एक पॉइंट पाँच लाख रुपए तक मिलती है। विक्टोरिया कॉइन दरअसल एक रुपए का चांदी का सिक्का है जो अठारह सौ बासठ में प्रचलन में आया था। तो पुराने सिक्के की कमाई, ऐसा एक बार सुना होगा कि कोई कुछ आदमियों ने पुराने चीज़ें बेचकर राजा हो गए और यहाँ पुरानी चीज़ का तो संदर्भ कबाड़ से भी नहीं है। तो पुरानी चीज़ का मतलब ऐसा सामान से ही जो धरोहर या एंटीक पीस हो। अब कोई चीज़ बहुत पुरानी हो जाती है तो वह एंटीक कैटेगरी में आ जाती है, तो उसकी नीलामी हो तो कई कद्दान मिल जाएंगे, तो जो मुँह मांगी कीमत दे सकते हैं। इस तरह की एंटीक पीस की डिमांड अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में खूब देखी जाती है। तो तभी ऐसी कई घटनाएं सामने आ भी चुकी है, तो जिसमें देश से चुराए गए सामान विदेशों में पहुंचा दिया जाता है और यह सब मोटी कमाई के लिए होता है। तो जैसे ही कुछ एंटीक यानी कि purane sikke जेन्युइन तरीके से देखें तो कई बार नीलामी होती है, जिसमें लोग अपने सामान लेकर पहुंचते हैं और बढ़िया पैसा और बढ़िया अपने सामान बेच लेते हैं। तो ई कॉमर्स का बिजनेस करने वाली कई वेबसाइट आजकल इस तरह की नीलामी करती है। तो हम भी आज इस क्विकर के ज़रिए यहाँ लोगों को अपने सामान की नुमाइश करते हुए देख रहे हैं। तो ग्राहक पटाने और कमाने का भरपूर जरिया मिल रहा है। तो ऐसे में उन लोगों के लिए यह सुनहरा मौका है जो पुरानी चीज़ें जुटाने के शौकीन रखते हैं, जैसे कि कॉइन कलेक्टर्स और नोट कलेक्टर्स, खासकर वैसे लोग जो purane sikke एक रुपये कॉइन से लेकर और अन्य किसी भी कॉइन्स वो पूरे एंटीक कॉइन्स के ज़रिए बेचना चाहते हैं या ख़रीदना चाहते हैं। ई कॉमर्स कंपनियां इन सिक्कों को खरीद कर ऐसे लोगों को राजा और लखपति या करोड़पति बना सकती है। तो एक रुपए का सिक्का बना सकता है लखपति। पिछले कई साल का रिकॉर्ड देखें तो बहुत सिक्के प्रचलन से बाहर हो गए हैं। रिजर्व बैंक ने भी कई सिक्कों का निर्माण बंद कर दिया था। तो ऐसे सिक्के अगर कहीं कहीं बचे हैं तो उसकी कीमती खूब चढ़त रही है। तो ये ऐसे सिक्के हैं जो गिने चुने लोगों के पास होते हैं। तो पहले के सिक्कों पर क्वीन विक्टोरिया यानी कि वन रुपी के चित्र छपे हुए थे। आज की तारीख में ये सिक्के नहीं दिखते हैं, लेकिन इन लेकिन इन सिक्कों को और नोटों को, पुराने चीज़ों को खरीदने के लोग आज के तारीख में अनगिनत में है। बस उन्हें पता चलना चाहिए कि कहाँ और किसके पास ऐसे सिक्के हैं, वे इसे पाने के लिए मुंह मांगी कीमत दे सकते हैं। अब आपने देखा होगा कि दिवाली और अक्षय तृतीया पर लक्ष्मी गणेश सिक्के की मांग बढ़ जाती है। ऑनलाइन साइटों पर इसकी बिक्री धड़ल्ले से होती है। जिनके पास purane sikke हैं वे इसे बेचकर अच्छा मुनाफा कमा लेते हैं। इसी श्रेणी में विक्टोरिया कॉइन भी आता है। तो विक्टोरिया कॉइन के कई कदरदान ई कॉमर्स साइट क्विकर पर अठारह सौ बासठ के क्वीन विक्टोरिया सिक्के बेचे जाते रहे हैं। तो इस ई कॉमर्स साइट पर एक विक्टोरिया कॉइन की कीमत डेढ़ लाख रुपए तक मिलती है। विक्टोरिया कॉइन की एक रुपए की दरअसल एक रुपए का चांदी का सिक्का है जो अठारह सौ बासठ में प्रचलन में आया था। तो धीरे धीरे ये सिक्का बंद हो गया है और आज जिन लोगों के पास यह सिक्का है वे इससे डेढ़ लाख रुपए तक कमाई कर सकते हैं। दिवाली पर ऐसे सिक्कों की भी खूब मांगी होती है क्योंकि इसे असली और पुराना माना जाता है। क्विकर पर कैसे बेच सकते हैं ये रुपए के सिक्के, हम अगले वीडियो में आपको पूरी डिटेल के साथ, जैसे उसके साइट का पूरा इंफॉर्मेशन पूरा नेक्स्ट वीडियो में मैं बता दूंगी आपको। तो उसके लिए आप छोटा सा काम करना होगा। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिखने वाले लाल बटन को सब्सक्राइब करके बाजू वाले बेल आइकन को दबा दीजिए और दूसरे लोगों को भी हमारा ये वीडियो को शेयर कीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों, ये ऐसे सिक्के बेचकर लखपति बनने का मौका ई कॉमर्स वेबसाइट क्विकर दे रहा है। सबसे ज़्यादा क्विकर पर ये सिक्के बेचे जा रहे हैं। यहाँ खुद को रजिस्टर करने और कॉइन बेचने का खास तरीका है।
और सबसे पहले तो आपको ऑनलाइन सेलर के तौर पर खुद को रजिस्टर करना होगा। इतना कुछ करने के बाद वेबसाइट पर सिक्के का फ़ोटो अपलोड करना होगा। अगर आपका सिक्का एक रुपये से लेकर और किसी कोई भी सिक्का या नोट किसी मेहमान को पसंद आ गया तो वह आपके तुरंत संपर्क करेगा। यहाँ आपकी कीमत लगानी होगी और ख़रीदार से रेट तय करनी होगी। बातचीत सफल होने के बाद वेबसाइट के पेमेंट टर्म और डिलीवरी टर्म को मानकर आप सिक्का बेच सकते हैं। सिक्के का पैसा आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा। ये सब लीगली तरीके से हो जाएगा। तो क्योंकि जैसे आजकल इसके पुराने नोटों और कॉइन्स की भी एग्जीबिशनें लगती रहती है, लेकिन कुछ दिनों कुछ महीनों से एग्जीबिशन फ़िलहाल नहीं लग रही है। आने वाले जुलाई महीने से और कहीं कहीं एग्जीबिशन लगने वाली है। तो हमारे वीडियोस पूरे देखते रहिए तो आपको पूरी जानकारी इंफॉर्मेशन मैं देती रहूँगी। तो दोस्तों, हमारा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ नीचे कमेंट करके बता दीजिए। और आने वाला दस रुपए का दस रुपए के कॉइन्स के बारे में क्यों प्रचलन में नहीं है, कॉइन किस लिए बंद हो चुके हैं, इस कॉइन्स की सारी जानकारी मैं बताने वाली हूँ। तो दोस्तों, हमारा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए और आपको किन कि, किन नोटों की और किन कॉइन की इंफॉर्मेशन जानकारी चाहिए नीचे मुझे ज़रूर बता दीजिए। फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल नोटिफिकेशन दबा दिए, कमेंट शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you friends.